सुगर मॉनिंग गाईज तो चले स्टार्ट करते हैं आज के आने के 28 देसंबर के important current affairs को तो इस प्रशन में आपसे पूछ रहें और बहुत ही important प्रशन है ये कि railway board के chairman और CEO के रूप में अभी किसे nuket किया गया है तो answer होगा अनिल कुमार लाहोटी को तो अभी अनिल कुमार लाहोटी को railway board के नए chairman और CEO के रूप में nuket किया गया है आपको बताए अभी तक हमारे railway board के chairman और CEO कौन थे विने कुमार त्रिपाथी तो ये उनका इस्थान लेंगे तो अब अनिल कुमार लाहोटी का आपको नाम याद रखना है बागे आप जानते हो सुश्मिता शुकला फेडरल बैंक के पहली vice president बनी थी मेगना अहलावत टेबल टैनिस फेडरेशन ऑफ इंडिया के पहली महिला अध्यक्ष बनी थी और साजी केवी नाबाड के नए अध्यक्ष बने थे ये नाम भी important है और हमारे रेल मंतरी कौन है अश्वीनी वैशनव है पहले रेल मंतरी कौन ते जौन मताई आप जानते हो पहली वंदे भारत ट्रेन ये कहां से कहां चली दिल्ली से वारना सी और इंडिया में father of railway किसे का जाता है Lord डलोजी को क्योंकि इनी के समय भारत की पहली ट्रेन चली थी मुंबई से ठाड़े 1853 में और भारत गोरव योजना के तहट पहली निजी ट्रेन ये कहां से कहां चली कोईंबर टूर से शिरडी के बीच में आप जानते हो भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो होगी कॉलकता मेट्रो ये हुगली नदी के नीचे चलेगी अभी जो rail university है वडोद्रा में उसका नाम बदल के गती शक्ती यूनिवरसिटी कर दिया और उसके चांसलर किसे बनाया गया अश्विनी वैशनव और आपको बताए हाउडा काल का मिल ट्रीन का नाम बदल कर नेता जी एक्सप्रेस कर दिया गया और बताएए भारते रेल्वे ने भारत का पहला सुधिशी हाइपर लूप विक्सिट करने के लिए किस IIT के साथ समझुता किया तो IIT मदरास और कवच क्या है कवच भारते रेल्वे ने स्वचलिद ट्रिन सुरक्षा प्रनाली का परिक्षन किया था उसी का नामे कवच मतलब आमने सामने अगर एक ही पट्र पे ट्रेन आ रही है तो उनको टकराने से रोके गई है और परधान मंतरी गति शक्ती के तहट पहला कारगो टर्मिनल ये का पर स्थापित किया गया आसन सूल रेल्वे स्टेशन पस्चिममंगाल में और भारत का पहला बुलेट ट्रेन स्टेशन ये का पर बनाया जा रहा है सूरत में विशाप को बता है टोटल रेल्वे जोन हमारे 18 है 18 नंबर का विशाका पतन में तो याद रखना ये सारे पॉइंट्स भी बढ़ते आगे और हाँ गाईस जैसा कि आप लोग को पता है वीडियो के बाद इन क्यूशन का टेस्ट भी लिया जाता है आपकी क्रेक एक्जाम एप्लिकेशन पर ताकि आप खुद से खुद का एनलेसिस कर सकें कि जो अभी अभी चीज़े आपने पढ़िये वो आपको कितनी याद है और अब से मैं क्या करूँगा डेली टॉप फाइफ इस्टुडेंट्स का नाम भी आपको यहाँ पर शोग करूँगा ताकि आप भी मोटिवेटिड फिल कर सकें आपकी और इच्छा हो ज्यादा मेनत करने की जब आपका नाम आपका फोटू के साथ हर कोई देखेगा तो आप भी अपने आप में प्राउट फिल करेंगे तो 27 देसंबर की करंट फाइफ की जो क्विज हुई थी उसमें हमारे टॉप फाइफ स्टुडेंट् देमराज ये फर्स नंबर पे आए, सेकंड पे हैं सुनील, फिर हैं मनुज, फिर हैं महेश कुमार और हैं गगन तो बाकी स्टुडेंट्स से भी मैं यही कहूँगा प्रैक्टिस करते रहे हैं एक ना एक दिन आपका भी नाम यहाँ पे टॉप फाइफ में शो होगा तब आप भी अपने पेरेंट्स को दिखाना, देखिए हमारा नाम भी यहाँ पे टॉप फाइफ में आया है, तो उनको भी अच्छा फील होगा, वो भी खुश होंगे देखना, कि हाँ हमारा बेटा, हमारी बेटी अच्छे काम कर रहे हैं, यह पढ़ रहे हैं, वरना ऐसे हर कि स्क्रिप्शन बॉक्स में, अभी बढ़ते आगे, और सेशन अच्छा लगे, मैनत अच्छी लगे, तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना नहीं कर रहा थो, और इसे अपने दोस्तों तक शेर जरूर करना, अभी बढ़ते आगे, चलिए बताईए फिर, अभी देसमबर 2022 म घुशित, टेस्ट एटलस अवार्ट्स के अनुसार, भारत 2022 के लिए दुनिया के सर्वश्रेष्ट व्यंजनों की सूची में, पाँचवे स्थान पर रहा है, तो इसमें टॉप पे कौन रहा, टॉप पे इटली रहा, सेकंड पे ग्रीस है, तीसरे पे है स्पेन, भारत पा इसमें सबसे नीचे यानि कि 95 नंबर पर नौर्वेजियन भोजन है, यानि कि नौर्वे का फूड है, आप बता सकते हो, किस राज्य के पास अपनी तरह का पहला राज्य स्थरिय बर्ड एटलस है, तो आंचरोगा केरल, और अभी अमने पढ़ा था, कि फूड सिक्योरिट इटलस पाने वाला तीसरा राज्य कौन सा बना था, तो आंचरोगा जारखन, इससे पहले के दो थे बिहार और उडिसा, ये भी ध्यान में रखना हम बढ़ते आगे, फिर बताईए, अभी हाली में NHAI, National Highways Authority of India के नए अध्यक्ष कौन बन गए, तो आंचरोगा संतोष कु पाध्यक्ष नियुक्त किया गया है, वो नाम भी थोड़ा सा ध्यान रख लेना, लेकिन ज्यादा इंपोर्टेंट संतोष कुमार का नाम है, बाकिया आप जान दे अभी Bombay Stock Exchange के नए MDCO कौन बने थे, सुन्दर रमन राममूरती, KVIC के CEO बने थे, विनित कुमार, और ONGC के प्रमुग बने थे, अरुन कुमार सिंग, ये नाम भी अभी नियूज में थे, और ये इंपोर्टेंट नाम है, ध्यान रखना इनको बढ़ते आगे, चलिए, फिर बताईए, अभी हाली में, फसाय, यानि की Food Safety and Standard Authority of India के मुख्य कारेकारी अधिकारी के रूप में अभी किस बाकी ये अपोइंटमेंट भी इंपोर्टेंट है, जैसे कि फिक्की के अभी नए प्रसिडेंट कोर बने थे, तो अंसरों का सुब्रकांत पांडा, प्रसार भारती के CEO बने थे, गौरव द्विवेदी, और अखिल भारते रबण उद्योग संग के नए अध्यक्ष, कौन पांचर क्या करते हो, अखिल भारते रबण उद्योग संग के नए अध्यक्ष बने थे, रमेश के जरिवाल, फसाए इसका हैड़कटर नए दिल्ली में है, इस्तापना होती संद 2008 में, और अभी नए CEO बन गए, गंजी कमल वी राओ, बढ़ते आगे, और हाँ गाईज, आ तोड़ा सा नाम में करेक्षन है, स्वाती नहीं है, स्वस्ती है, तो वो स्वाती पढ़ने में आया, तो इसको स्वस्ती कर लेना, साइकलिस्ट है ये, स्वस्ती इनका नाम है, जहाँ भी नोट्स आपने बना रखें, महाँ पीसका करेक्षन कर लेना, वैसे क्विज में मै ने इसका correction कर दिया था लेकिन मैं मानता हूँ आप लोग आप पूरा पढ़ते नहीं हो बस देखा और आंसर लगाया question भी नहीं पढ़ते हो जहां तक मुझे लगता है तो question पढ़ा करो उससे आपकी habit बनेगी exam में चल्दी यल्दी question को पढ़ने की अभी इसको correction कर लेना अभी हम बढ़ते आ गए चल्ये फिर बताईए अभी December 2022 में पहला अंतर राष्टर टर्टियर महत्सव 2022 का आयोजन ये कापे किया गया तो अंसर उगा केरल में तो इस festival का नाम याद रखो पहले तो Bekal International Beach Festival पहली बार इसका आयोजन किया जा रहा है इसलिए भी ये important है अभी 24 December को ये शुरू हुआ 10 दिनों तक ये चलेगा कहां पर तो अपने मसालों के लिए मशूर North Malabar के रूप में प्रसिद केरल के उत्तरी तट पर कौन सा festival है ये Bekal International Beach Festival अच्छा यूँ बताओ आप तो केरल के समुद्रे तट को क्या कहते है Malabar तट कहते है लेकिन Tamil Nadu के समुद्रे तट को क्या कहते है ये पूछेंगे तो Koromandal तट कहते है और अगर पूछू कि भारत में कौन सा राज्य है जिसकी सबसे ज़्यादा Coastal Line है मतब जिसकी सबसे ज़्यादा सीमा समुद्र से लगती है तो आंसर होगा गुजरात और विश्व में पूछा जाएगा तो कनडा आंसर होगा अभी लेटेस्ट हमने पड़ा था एकाद महीने पहले वो कौन से दो बीच है जिनको Blue Flag Certificate मिला था तो लक्षे दिवीप के थे ये दोनों बीच एक था थुंडी और एक था कदमत वो भी ध्यान रखना बाकी बात यहां पर केरल किये तो यह रमैप में केरल आप जानते हो केरल जिसे Garden of Spice मसालों का बाग कहा जाता है यहां की Capital तीरुननंदपुर में बारत का पहला Space Stake Park आपको यहीं पर मिलेगा विक्रम सारबाई Space Station आपको यहां पर मिलेगा मुख्य मंतरे पिनाराई विजियन है और गवर्नर है आरिफ महम्मत खान अभी आपको याद होगा नवंबर में अठारवे अंतरराश्ट्रे टेले मेडिसिन सम्मिलन का आयोजन हुआ था केरल कोची में और अभी बताओ किसे पहले केरल जियोती पुरुसकार के लिए चुना गया था तो MT वासुदेवन नायार को अभी केरल राजजबर में सोनी की एक समान कीमत लागू करने वाला पहला राजबी बना था और आपको बताए भारत का जो पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत है उसका नामे आइस विक्रांत उसको किसने बनाया है कोचीन शिप्यार्ड लिमिटेड ने और भारत का पहला हाइडरोजन इंदन वाला इलेक्ट्रिक पोत भी यही बनाएगा और कोचीन इंटरनेशनल एरपोर्ट भी याद रखना ये दुनिया का पहला सोर उर्जा से संचालित होने वाला एरपोर्ट बना था और एक मल्यालम फिल्म निर्माता है केपी कुमारन जिनको अभी केरल के सर्वोच्य फिल्म में पुरसकार जैसी डैनियल पुरसकार से सम्मानित किया गया था मल्यालम भाशा ये केरल की क्लासिकल लेंग्वेज है और क्लासिकल डांस की बात करोगे तो केरल के क्लासिकल डांस है कथक कली और मोहिनिय अट्टम और अगर आपसे पूछे कि किस राज्य ने देश की पहली ओंकोलोजी प्रियोक्षाला का उधगटन किया तो भी आंसर होगा केरल अभी 75 वी संतूष ट्रोफी जिसका संबंध है फुटबॉल से इसको केरल ने जीता है पस्चि मंगाल को हरा करके और कार्बन न्यूट्रल खेती के तरीकों को शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य भी है आपका केरल तो याद रखना ये सारे पॉइंट्स बढ़ते आगे चलिए फिर बताईए अभी हाली में टॉप एरिना जूनियर इंटरनेशनल बैडमिंटन चेंपिन्शिप का खिताब किस ने जीता तो आंसर होगा गेटो सोरा ने एरोनाचल प्रदेश के हैं ये गेटो सोरा जिनकी उम्र है मात्र साथ साल उन्होंने अभी नौ वर्से कम आयू वर्ग के टॉप एरिना जूनियर इंटरनेशनल बैडमिंटन चेंपिन्शिप का खिताब जीत लिया इस चेंपिन्शिप का आयूजन कहाँ पे किया गया कौला लूमपूर मलेशिया में आपको बता दू ये जो गेटा सोरा है इन्होंने 2020 में गुवाहाटी असम में PNB मेटलाइफ चूनियर बैडमिंटन चेंपिन्शिप में भी गुल्ड मेडल जीता था इसी दर से तस्नीम मीर का नाम आपने सुनाओगा अंडर 19 गल्स सिंगल्स में वर्ल्ड नंबर वन हासिल करने वाली पहली भारतिय ये बनी थी अभी हमने पड़ा था पेरा बैडमिंटन प्लेयर ऑफ दे येर 2022 किसे चुना गया मनीशा रामदास को ये तमिल नाडू से है ये जीता था विक्टर एक्सल सेन ने वो डैन्मार के हैं इसमें उप विजेतर रहे थे लक्षय सेन उनका मी नाम याद रखना और इंडिया ओपन बैडमिंटन टोर्नमेंट जिसको यॉनेक संराइज इंडिया ओपन 2022 भी कहते उसमें में सिंगल का टाइटल जीता था लक् मनीशा रामदाश ने जीता था और बैडमिंटन की बात आती है तो दो कप आपको याद रखने होते हैं एक तो थोमस कप और एक उभेर कप पहला इस्टेटिक प्रशन तो यही बन जाएगा कि इन कप का संबंध किससे है तो बैडमिंटन से है आगे डिटील में चलते हैं तो थोमस कप इसका संबंध है यह पूरुषों का बैडमिंटन टूर्नामेंट है जिसको पहली बार अभी भारत ने जीता था इंडोनेशिया को हरा करके और उबेर कप यह महिलाओं का बैडमिंटन टूर्नामेंट है इसको अभी साउथ कूरिया ने जीता है चाइना को हरा करके आप जानते हो World Badminton Championship 2000 जो 26 में होगा वो भारत में होगा और Badminton World Federation का Headquarter मिलेगा Kuala Lumpur मलेशिया में तो याद रखना ये points बढ़ते आगे चले फिर बताईए अभी हाल में सर्वुश्रेष्ट वैश्विक प्रतेश परदी विद्युत कमपनी पुरुश्कार किसने जीता है तो आंसर होगा NHPC तो भारत सरकार के स्वामेत्व वाली कमपनी NHPC Limited को पंद्रवे इनर्टिया अवोर्ड्स 2022 में भारत की सर्वुश्रेष्ट प्रतेश परदे विद्युत कमपनी का पुरुश्कार मिला है इसका फुलफर्म क्या हो गया NHPC का National Hydro Electric Power Corporation जिसकी स्थापना होती है 1975 में ये भारत में जल विद्युत विकास के लिए सबसे बड़ा संगठन है जिसका मुख्यले आपको मिलेगा फरिदाबाद हरियाना में और इसके CMD है राजिव कुमार विश्नुई आपको बताए अभी वरत लब होता है Rural Electrification Corporation Limited नव रतन कंपनिया भी 12 है और मिनी रतन 73 है ये पासा ध्यान रखना बढ़ते आ गए फिर बताईए अभी किस यूरोपिय देश के द्वरा Transgender कानून पारित किया गया है जिसमें 16 वर्षे जादा आयू के वेक्ति अपना लिंग परिवर्तन करवा सकते है तो आंसर होगा Spain तो अभी Spain में एक नया Transgender कानून पारित किया गया है जिसके अनुसार 16 वर्षे उपरी आयो का कोई भी वेक्ति अपना लिंग बदल सकता है पर अगर उसकी उम्र 14 से लेके 16 वर्ष के बीच में है तो उसके माता-पिता के अनुमती होनी चाहिए और अग अगर भारत में बात करें तो IPC की धारा 377 में समलेंग एक ता अपरात थी अब उसे समाप्त कर दिया गया ये कौन सा केस था नवतेज कौर केस अच्छा इस्पेन की केपिटल क्या है मैडरिड है अभी इस्पेन दो-तीन कारणों से न्यूज में था एक तो जो अंडर 17 फी उसको भारत ने जीता था इस्पेन को हरा करके और आपको एक स्पेनिश फिल्म डारेक्टर का नाम याद होगा कार्लोस सोरा अभी 23वे इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल ओफ इंडिया का आयोजन हुआ था गोवा में वहाँ पे सत्यजीत रे लाइफ टाइम ये हुई थी मेड्रेड इस्पेन में और मोबाइल वर्ल्ड कॉंग्रेस 2022 का आयोजन भी वह था बार्सिलोना इस्पेन में अच्छा इस्पेन के दो टैनिस प्लेयर के नाम आपको याद दूगे एक तो राफेल नडाल है इन्होंने अभी आस्ट्रेलिन ओपन का खिताब जीता था पुरुशों का और एक कार्लोस अलका राज है इन्होंने युएस ओपन में पुरुशों का खिताब जीता था ये दोनों टैनिस प्लेयर हैं स्पेन से हैं अच्छा अगर मैं आपसे एक प्रशन पूछू हूँ कि समलेंगिक विबा को मंजूरी देने वाला पहला देश कौन सा है तो याद रखना नीदरलेंड है और अगर आपसे पूछा जाए कि समलेंगिक विबा को वेद बनाने वाला एशिया का पहला देश कौन सा है तो अंसर होगा ताइवान लेकिन इसका उल्टा भी याद रखना समलेंगिक विबा को समाप्त करने वाला विश् लिए फिर बताईए रश्या के बाद भारत किस देश के साथ भारतियर रुपे में व्यापार शुरू करेगा तो अंसर उगा शिरे लंका तो अभी आर्बियाई ने मंजूरी दे दी है कि भारतियर रुपे में विदेशी व्यापार कर सकते उसके बाद रश्या पहला देश था जिसके साथ हमने रुपे में व्यापार करना शुरू किया और अब उसके बाद शिरे लंका के साथ भी हम रुपे में व्यापार शुरू करेंगे और ऐसा क्यों कर रहे हैं क्योंकि देखो जब भी हमें विदेशों के साथ व्यापार करना होता है तो हम अमेरिकी डॉलर मे खोले जाएंगे और एक प्रशना आपको याद रखना है अगर आपसे एक्जामे मानलों पूछ लिया जाए कि अभी RBI से भारतिया रुपे में व्यापार करने के अनुमतिव पाने वाला पहला बैंक कौन सा बना था तो ये ज़रूर याद रखना यूको बैंक बना था उसक इसका मतलब मैंने अभी आपको कहा न व्यापार करने के लिए वोस्तोर अकाउंट खोला जाएगा तो वो वोस्तोर अकाउंट ये इनी बैंक में खोले जाएंगे और ये कौन खोलेगा जिस देश के साथ हम डील कर रहे हैं वो उस देश के जो सलेक्टेड बैंक होंगे वो चेयर्मेन बने थे जैशाह और इसके अद्मिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है श्री जैवर्दने पुरम कोटे करंसी है श्री लंकन रुपी अब यहां के नए पलधान मंतरी कौन बने थे दिनेश गुण वर्धने आपको बता है भारत और श्री लंका के बीच में एक स्ट्र करते हैं और अगर आप वीडियो पे पहली बार है तो आपको बता दू सन 2022 में जितने भी युद्ध अभ्यास मिलेक्टरी एक्सरसाइज भारत ने किये हैं उनका एक स्पेशल वीडियो बना करके मैंने अपलोड कर दिया है सारे से रिलेटेट कुश्यन आपने वहां पे अंदित कोई प्रशन आपका पूछा जाता है एक्सराइजाम में तो वो प्रशन आपको उस वीडियो में मिल जाएगा तो वो वीडियो एक बार देख करके जरूर जाना एक्सराइज जाने से पहले और उसकी quiz बना करके अप्लोड कर दिया करेके exam application पे ताक आप अपर ची रहते हैं यह बता हूँ आप और 2022 में बिमस्टेक के अद्धिक्ष था यह शिरिलंका ही कर रहा है और शिरिलंका से याद रखना अभी जो पूरुशों का एश्या कप हुआ था किरकेट एश्या कप यह एक तो युनाइटेड अरब अमिरात में हुआ था उसको किस ने जीता शिरिलंका ने पाकिस्तान को हरा कर गे लेकिन महिलाओं का जो इश्या कप हुआ था वो बांगलादेश में हुआ था उसको भारत ने जीता था शिरिलंका को हरा कर गे और याद रखना 2024 में अंडर 19 मेंस T20 वर्ल्ड कप होंगे यह शिरिलंका में होंगे और 2026 वाले यह जि तो अब रभी लद्दा आख ने लद्दाख की नव वर्ष को चिनहित करने के लिए लोसर महुट्सोब मनाया। लोसर महोत्सव या लद्दा की नववश कह दीजी, सर्दियों के दोरान मनाया जाने वाला लद्दा का एक प्रमुक सामाजिक धार्मिक त्योहार है, और हर साल 24 देसंबर से 15 दिनों तक आयोजित होने वाले इस त्योहार के दोरान प्रेयर लेंप जिलाए जाते हैं, ये अंदाजा लगा लोगे कि हम इस फेस्टिवल का मनाया जाता है लद्दाक में, एक इस पूतिक गश्टर फेस्टिवल भी यहां मनाया जाता है, सिंदू दर्शन महोत्सव पूछेंगे तो वो भी यहां मनाया जाता है, यहां के उपराज्य पाल लेटिनन गवर्नर कोने, रदाकृष्ण मात्र है, अच्छे एक लोसर महोत्सव और एक होता है लोसांग महोत्सव, तो दोनों में आप कन्फ्यूज मत होना, तो लोसर महोत्सव तो याद रहने लद्दाक का है और लोसांग फेस्टिवल यह आपके सिक्किम का है, और आपको बताया भी पेतिस्वा सुरज कुंड अंतर राष्टर शिल्प मेलेका योजन कांपे वता हर्याणा, पुषकर मेला पूछेंगे तो यह मनाया जाता है रज्जिस्थान में, और पुषकर फेस्टिवल होता है जमू कश्मीर में, खीर भवानी मेला पूछ ले, बंगस आवाम मेला पूछ ले, जम पूरसकार के लिए किसे सम्मानित किया गया, तो आंसार होगा S के रो, एको आप सभी ने प्रशन का बिल्कुल सही उतर दिया है, और guys, session अच्छा लगे, और अभी तक आपने इसको like नहीं किया, भूल गए, तो please इसे like कर देना, और अपने दोस्तों के साथ में, जो भी आ आपका study group हो गया, वहाँ पे एक बार इसे share जरूर करना, और इनका quiz बना करके upload कर दिया गया, PDF पे आपको मिल जाएगा, आपकी click exam application पे आप ये रहा आज का आपका homework प्रशन,